बनाने जा रही हूँ गोभी का पराठा बिना फटे हुए फ्रेंड्स। तो कभी-कभी गोभी का पराठा जब बनाते हैं तो वो फट जाता है, लेकिन इस टिप के साथ बनाइएगा तो गोभी का पराठा नहीं फटेगा। और इसके साथ बनाऊँगी खास चटनी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखा है गैस पर और दो चम्मच मैंने इसमें तेल डाला। तेल को थोड़ा गर्म होने देती हूँ। तो तेल यहाँ पर गर्म हो गया था तो इसमें मैंने खड़ा जीरा डाला है एक चम्मच। तो जीरा यहाँ अच्छे से तेल के अंदर पक गया तो इसमें अदरक, लहसुन, हरा मिर्च का पेस्ट डाला है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। मसालों को अच्छे से मिला लेते हैं ताकि तेल के अंदर मसाला है जो पक जाए। तो यहाँ पर तेल के अंदर जो मसाला है अच्छे से भुंजा गया है। तो यहाँ पर मैंने डाला है कद्दूकस किया हुआ गोभी को। एक गोभी मैंने बड़ी साइज़ की ली थी, उसे अच्छे से धोकर कद्दूकस कर लिया था और अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। तो इसे भी मिलाकर तीन से चार मिनट मसालों के साथ भून लेती हूँ। इससे गोभी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। तो स्वाद अनुसार मैंने नमक डाला है, ऊपर से थोड़ा सा अजवाइन डाला है। अजवाइन से इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। मैंने एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है और इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। अगर आपको थोड़ा बहुत मसाले का क्वांटिटी कम लग रही है तो थोड़ा बहुत आप ऊपर से डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिलाकर दो मिनट और भून लिया है और ये बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो ऊपर से मैंने बारीक कटा हुआ धनिया पत्ते डाले हैं और अच्छे से फिर से इसे मिला लेती हूँ। तो गोभी को फ्रेंड्स ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, नहीं तो ज़्यादा पकने के बाद ये अच्छे से अंदर भराएगा भी नहीं या खाने में टेस्ट भी अच्छा नहीं आता। तो इसे फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल ही रेडी हो गया था तो साइड में अभी रख दिया है। तो अब मैं चटनी तैयार कर लेती हूँ। तो चटनी के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई रखा है और इसमें दो चम्मच मैंने तेल डाला है। तेल गरम हो गया था तो इसमें मैं लाल मिर्च डाला है और इसमें दो बड़े चम्मच मैंने चना दाल, मूंगफली का दाना, तो मूंगफली का दाना भी दो बड़े चम्मच ही डाले हैं फ्रेंड्स। और इसमें मैंने पंद्रह सोलह लहसुन के कली डाले हैं और इन सभी को अच्छे से दो मिनट तक भूंज लेते हैं। तो यहाँ पर दो मिनट हो गया भूंजते हुए। तो अब मैं इसमें डालूँगी प्याज और टमाटर। तो यहाँ पर मैंने चार टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के, इसे भी अच्छे से धोकर और लंबे पीसेस में इस तरह से मोटे कट किए हैं। और दो बड़े साइज़ के मैंने प्याज लिए थे, उसे भी इस तरह से लंबे और मोटे पीसेस में कट किए हैं। इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला लेती हूँ।
तो यहाँ पर मैंने अच्छे से सभी चीज़ों को मिला दिया है। तो इसमें मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक और थोड़े सा लाल मिर्च का पाउडर। ये देखिए तो ज़्यादा नहीं डालना है फ्रेंड्स, बिल्कुल थोड़े सा डालिएगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसमें खड़ा लाल मिर्च का मिर्च डाला है तो भी तीखी वाली ही है फ्रेंड्स। और चटनी ज़्यादा तीखी हो जाती है तो बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आते हैं खाने में तो थोड़ा कम ही तीखा रखिएगा। तो इसे दो मिनट के लिए ढक्कन से मैं ढक देती हूँ। तो दो मिनट हो गया और पूरे तरीके से देखिए टमाटर है जो गल गया है। तो ये फ्रेंड्स बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ। तो हल्का सा यहाँ पर ये ठंडा हो गया था तो जार के अंदर मैं डाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने जार के अंदर डाल दिया फ्रेंड्स, इसे ठंडा करने के बाद ही मैं पीस लूँगी। तो यहाँ पर मैंने रोटी के साइज़ का जो गोला लेते उससे थोड़ा सा बड़ा मैंने रखा है और थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इस तरह से मैं बेल लेती हूँ। बेलने से फ्रेंड्स कितना भी आप इसमें मिश्रण डालिएगा तो वो फटता नहीं है। तो यहाँ पर मैंने गोभी का मिश्रण रखा है, ये देखिए फ्रेंड्स, और इसे इस तरह से आप फोल्ड करते जाइए, इस तरह से घुमाते हुए फ्रेंड्स। तो आपको जितना इसमें मिश्रण डालना गोभी को आप डाल सकते हैं, बिल्कुल भी पराठा है जो फटेगा नहीं। और इस तरह से घुमाते हुए एक्स्ट्रा आटा को उसी में आप चिपका दें और थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिए है और इस तरह से हल्के हाथों से इस तरह से आप दाब दीजिए और हल्के हल्के बेलन से घुमाते हुए ही बेलना है। ज़्यादा आप बेलन को इस पर मत अथी कीजिएगा फ्रेंड्स, दाबिएगा नहीं तो ये फटकर निकल सकता है। तो सिर्फ हल्के हल्के बेलन से ही घुमाते हुए ही इसे बेलते रहिए। तो यहाँ पर तवा गर्म हो गया था, तवे के ऊपर डाल दिए हैं और दूसरे साइड इसे पलट दिए हैं। तो ये अच्छे से सेका गया फ्रेंड्स। तब मैं ऊपर से तेल डालती हूँ और अच्छे से इस तरह से फैला देती हूँ। तो इसे अब मैं दूसरे साइड पलट देती हूँ और दूसरे साइड भी इसी तरह से तेल डालकर अच्छे से पराठे के ऊपर से फैला देती हूँ।
तो दोनों साइड अच्छे से इसी तरह से मैं फ्रेंड्स सेक लेती हूँ। ये पराठा फ्रेंड्स बहुत ही नरम बनता है। खाते ही फ्रेंड्स ये घुल जाता है। तो इस पराठे को एक बार इस खास चटनी के साथ घर पर ज़रूर से बना कर देखिएगा फ्रेंड्स। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इतना ये टेस्टी लाजवाब लगते हैं कि बच्चों तो हर बार आपको इसी तरह से बनाने को जिद करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये खुद हल्के हल्के इसे आप इसे इस तरह से दाबिएगा तो ये फूलेगा भी। ये देखिए फ्रेंड्स, और अच्छे से सिका भी गया है। तो मैं अब इसे निकाल लेती हूँ, इसे अब ज़्यादा सेकने का ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। ये देखिए, और इसी तरह से सारा जो मैं पराठा है मैं इसी तरह से तैयार कर लेती हूँ। को मैंने फ्रेंड्स पीस लिया है ठंडा होने के बाद। तो यहाँ पर उसका तड़का मैं रेडी कर रही हूँ। तो इसके लिए पैन में मैंने दो चम्मच तेल डाला है, थोड़ा सा इसमें सरसों के दाने, दो लाल मिर्च और ये थोड़ा सा मैंने उड़द का दाल डाला है और अच्छे से मिला दिया है। तड़का भी हमारा यहाँ रेडी हो गया है। अगर आपके पास करी पत्ते हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने यहाँ नहीं डाला है। तो इसे अब मैं चटनी के ऊपर से डाल देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, स्वादिष्ट चटनी है जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है। गरम पराठे के साथ फ्रेंड्स इस चटनी को एक बार घर पर मेरे तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। यकीन मानिए इतना ये टेस्टी लगता है कि हर बार आप इस तरह से गोभी का पराठा जो इस चटनी के साथ बनाना पसंद करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही नरम बना है पराठा और मैं तोड़ के भी आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स कि अंदर तक दिखने में ये कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी पराठा है जो फटा नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, और खाने में तो इतना लाजवाब है फ्रेंड्स कि हर बार आप इस तरह से बनाना पसंद करेंगे इस चटनी के साथ। तो घर में तो फ्रेंड्स सभी को पसंद है इस खास चटनी के साथ, क्योंकि खाने में इतना ये टेस्टी लगता है फ्रेंड्स कि आप पराठा तो छोड़िए, चटनी ही सारा खा जाइएगा, इतना ये टेस्टी लगता है। और पराठे के साथ तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो रिक्वेस्ट है कि एक बार घर पर आप इस तरह से चटनी और गोभी का पराठा ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। और जो मेरे वीडियो देखते हैं, जो नहीं भी देखते हैं, उनको मैं दिल से धन्यवाद कहती हूँ। और सभी यूट्यूब फैमिली से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सभी मुझे भी आगे बढ़ने में सपोर्ट कीजिए। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फिर मैं इसी तरह से नई रेसिपी के साथ आप सभी से मिलते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।